हेलो इस वीडियो में हम थीम्स के बारे में जानेंगे तो एक्सल में बहुत से थीम्स दिये गए है अगर हम अपने सारे डाकुमेंट का स्टाइल एकदम चेंज करना चाते है तो ये काम हम थीम्स में जाकर कर सकते हैं तो इसको करने के लिए ये हमारे पास डेटा यहां पे दिये गया है ये डेटा है इसका हम यहां पे टेवल बनाएंगे तो यहां पे इसको सारे को सेलेक्ट करेंगे सेलेक्ट करने के बाद इंसल्ट टैप पे जाएंगे इंसल्ट टैप पे जाने के बाद यहां पे टेवल प यहां पे आगे आने के बाद हम यहां पे यह my table has header यहां पे इसको check रहने देंगे क्योंकि यह header यहां पे दिये गया है इसके बाद ok पे click करेंगे ok पे click करने के बाद यह table यहां पे बन जाएगा बनने के बाद themes को समझने के लिए हम यहां पे shape को insert करेंगे तो shape को insert करने के लिए यहां पे insert टैप पे जाएंगे इसके बाद shape पे जाएंगे शेप पे जाने के बाद कोई भी शेप यहां पे लेंगे जैसे हमने यह शेप ली और यह शेप लेने के बाद इस शेप को यहां पे इंसल्ट करेंगे यह शेप यहां पे इंसल्ट कर दी इंसल्ट करने के बाद यह जो हमारे पास डेटा है इसका ग्राफ बनाएंगे तो इसको सारे को सलेक्ट करेंगे सलेक्ट करने के बाद इंसल्ट टैप पे जाएंगे और इंसल्ट टैप पे जाने के बाद यहां से कोई ग्राफ चूज करेंगे यहां पे यह हमने यहां पे क्लिक किया इसके बाद यहां पे क्लिक किया यहां पे क्लिक करने के बाद इस डेटा का ग्राफ यहां पे बन जाएगा इसके बाद इसको फिर शोटा करेंगे शोटा करने के बाद इसको यहां से ड्रैग करेंगे resize करेंगे यह resize किया resize करने के बाद अब यहां पे हम themes को समझेंगे कि themes को कैसे apply किया जाता है तो इसको करने के लिए हम यहां पे page layout tab पे जाएंगे page layout tab पे जाने के बाद यहां पे theme पे जाएंगे यहां पे theme के more बटन पे क्लिक करेंगे और more बटन पे क्लिक करने के बाद यहां पे यह custom theme आ जाएंगे यह दिखो, यह दिखो, यह table यहां पर change हो गया, इसके बाद यह object चेंज हो गया, इसके बाद यह graph चेंज हो रहा है, इसके बाद यहां पर click किया, तो यह दिखो, यह सारा यहां पर table चेंज हो गया, object चेंज हो गया, graph चेंज हो गया, इसके बाद यहां पर click किया, यह दिखो उपर हम क्लिक कर रहे हैं वही थीम सारे डाकुमेंट में अपलाई हो रहे हैं तो इस तरह से हम कोई भी थीम यहां पर अपलाई कर सकते हैं तो हमने इस थीम के उपर क्लिक किया तो यह देखो यह थीम जो है सारे डाकुमेंट में अपलाई हो गया इस डेट में भी अपलाई ह इस object में apply हो गया और इस grab में apply हो गया तो इस तरह से हम theme को सारे document में apply कर सकते हैं इसके बाद themes group में second function है colors तो colors जो है इस color का use करके हम अपने सारे document का जल्दी से color change कर सकते हैं यहां पे color पे click करने के बाद यहां पे बहुत से color आ गए जिस color के उपर हम यहां पे click करेंगे वही color कलर यहां पर अप्ला यहां पर किल रогा क्लिक करने के बाद यह कलर बना हुआ कॉस्टम बन तो है क्लिक करें तो यह color यह ही apply होगा इसके बाद निच्छे यहां पे click करेंगे custom 2 पे तो यह देखो यह color change हो रहा है इसके बाद custom 3 पे click करेंगे यह देखो custom 3 पे यह color change हो गया यह तो हो गया custom color के अगर हम office color यहां पे click करेंगे तो यह देखो first office यहां पे लिखा हुआ office यह color change हो गया इसके बाद आगला color बना हुआ है office 710 तो यहां पे click करेंगे तो यह color change हो गया इसके बाद आगले पे click करेंगे gray scale color यहां पे बना हुआ है यहां पे click किया है यह देखो सारा हमारा document gray scale color में change हो गया इसके बाद आगर यहां पे यह देखो blue color यहां पे click करेंगे तो इसमें change हो इसके बाद यहां पे ग्रीन चाहिए तो यहां पे यह देखो यह ग्रीन यहां पे दिये गया है यहां पे यह चाहिए कलर तो यह सारे डाकुमेंट में यह अपलाई हो रहा है इसी प्रकार आगे बहुत से कलर यहां पे दिये गया है और भी निच्छे यहां पे कलर दिये गय यह देखो सारे document में यह yellow color यहां पे apply हो गया इसके बाद themes group में आ गया है fonts तो fonts में क्या होता है अगर हम अपने document का text जल्दी से change करना जाते हैं तो यह काम हम font के दबारा कर सकते हैं यहां पे हम font पे click करेंगे तो font पे click करने के बाद यह जितना भी यहां पे text लिखा हुआ है यह table में text लिखा हुआ है इसके बाद यहां पे यह shape है यहां भी हम कुछ लिखेंगे जैसे यहां पे मैं अपनी channel का नाम लिखूँगा तो इसके उपर right click किया Edit Text यहां पे क्लिक किया और इसके बाद यहां पे Channel का नाम लिखा Bias, Gyan, Tech यह Channel का नाम लिखा लिखने के बाद हम क्या करेंगे यह जो font है यह देखो यह table का font भी change होगा इसका font भी change होगा और यह जो graph है इसका font भी change होगा तो यह सारे document का font change होगा तो इसको change करने के लिए हम यहां पे font पे क्लिक किया font पे क्लिक करने के बाद यह देखो office font यह पहले पे क्लिक किया है यह जारा यहां पे change हो रहा है इसके बाद आगे office 710 font यहां पे यह देखो सारे change हो रहा है इसके बाद आगे पी क्लिक किया तो यह आगला फॉंट चेंज हो रहा है इसके बाद आगे क्लिक किया फॉंट चेंज हो रहा है इसके बाद आगे क्लिक किया तो यह फॉंट चेंज हो गया इसके बाद आगे तो इस तरह से हम किसी भी font के ओपर click करेंगे वही font यहां पे apply हो जाएगा तो suppose करो हमने यह font चाहिए तो यहां पे हमने click किया तो यह font यहां पे apply हो जाएगा यह देखो यह सारे document में यह font apply हो गया इसके बाद themes group में आगया है effects effects में क्या होता है आगर हम अपने document के object का look जल्दी से change करना जाते हैं तो हम यह effects function के दोबारा कर सकते हैं तो जैसे यह हमारा object है यह जितना भी यहां पे दिये गया है यह object है अगर इसको change करना जाते हैं तो हम effects के दोबारा इसको change कर सकते हैं इसको बड़ा कर लेते हैं यहां पे इसको बड़ा किया बड़ा करने के बाद फिर यहां पर एफेक्ट पर जाएंगे एफेक्ट पर क्लिक करने के बाद यहां पर बहुत से एफेक्ट है जिसके उपर हम क्लिक करेंगे यह हमारा अब्यक्ट यहां पर चेंज हो जाएगा यह देखो जैसे यहां पे क्लिक किया तो यह अब्जेक्ट चेंज हो रहा है अगले पे क्लिक किया यह देखो चेंज हो रहा है इसके बाद यहां पे क्लिक किया यह चेंज हो रहा है यह देखो यहां पे एफेक्ट यहां पे अपलाई हो रहा है यह देखो यहां पे बहुत से effects है जिसके ओपर click करेंगे वही यहां पर apply हो जाएगा यह देखो यहां पर apply हो गया यहां पर यह apply हो रहा है तो suppose करो हमें यह चाहिए यहां पर click किया यह effects यहां पर object पर apply हो गया तो इस वीडियो में हमने themes group के बारे में जाना कि themes group के दवारा कैसे हम सारे document का theme चेंज कर सकते है color चेंज कर सकते है font चेंज कर सकते है effects चेंज कर सकते है इसके बारे में सीखा अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगी तो please subscribe my channel धन्यवाद